आज तड़के जयपुर के प्रमुख महिला चिकित्सालय में आग लगने की घटना सामने आई है। इस हादसे ने अस्पताल में अफरा तफरी मचा दी और कई मरीजों एवं कर्मचारियों को अस्पताल से बाहर निकलने पर मजबूर कर दिया। आग लगने का कारण अभी स्पष्ट नहीं हो पाया है, लेकिन प्रारंभिक रिपोर्ट्स के अनुसार यह आग शॉर्ट सर्किट की वजह से बताई जा रही है। आग सबसे पहले अस्पताल की तीसरी मंजिल पर लगी, जहां आईसीयू और नवजात शिशु वार्ड स्थित है। आग लगने की सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंची और उन्होंने तत्काल आग बुझाने के लगातार प्रयास शुरू कर दिए। फायर ब्रिगेड कर्मियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। आग बुझाने के दौरान धुएं से बचने के लिए मरीजों और कर्मचारियों को सुरक्षित स्थानों पर ले जाया गया। घटना में किसी भी प्रकार की जनहानि की सूचना अभी तक नहीं मिली है, लेकिन अस्पताल पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया है। अस्पताल की संपत्ति को काफी नुकसान हुआ है। महिला चिकित्सालय के प्रशासन ने तत्काल प्रभाव से इमरजेंसी सेवाओं को जारी रखते हुए अन्य वार्डों को खाली करने का आदेश दिया। मरीजों को पास के अन्य अस्पतालों में शिफ्ट किया जा रहा है। इस हादसे की जांच के लिए एक विशेष टीम का गठन भी किया गया है, जो आग लगने के कारणों का पता लगाएगी। शहर के प्रमुख अधिकारियों ने घटनास्थल का मौका मुआयना किया और सभी आवश्यक उपाय करने के दिशा निर्देश दिए हैं। अस्पताल के बाहर मरीजों के परिजन और स्थानीय लोग भारी संख्या में जुटे हुए हैं, जिनमें से कई लोग अपने परिजनों की स्थिति को लेकर काफी चिंतित नजर आ रहे हैं। यह हादसा स्वास्थ्य सेवाओं में सुरक्षा के महत्व को एक बार फिर उजागर करता है और प्रशासन को इस दिशा में और सख्त कदम उठाने की आवश्यकता को दर्शाता है।